नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे दिल्ली यूनिवर्सिटी के लेटेस्ट अपडेट के बारे में, और ये जो अपडेट है वो आपके ओबी एग्जाम के रिलेटेड है। जो guidelines रिलीज़ की गई थी 21 तारीख को, उसमें यहाँ पर उसके क्लॉज 9 में यहाँ पर थोड़े से चेंजेस किए गए हैं डीयू की तरफ से। तो इन चेंजेस के बारे में मैं आपको अभी वीडियो में बताऊंगा, और ये चेंजेस सभी बच्चों के लिए है, S O L, N C web और रेगुलर वाले बच्चों के लिए। तो ये वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नया हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। सो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये नोटिफिकेशन आज ही रिलीज़ किया गया है और इसके अंदर यहाँ पर आप देख सकते हैं जो टाइमिंग्स हैं उसके रिलेटेड यहाँ पे चेंजेस किए गए हैं। तो इसमें आप नीचे यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली ने अब जो है चेंजेस करके आपका टाइमिंग थ्री प्लस वन कर दिया है, यानी कि तीन घंटा आपको लिखने के लिए मिलेगा, एक घंटा आपको जो है अपनी आंसर शीट अपलोड करने के लिए और क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने के लिए और जितने भी टेक्निकल काम है उसको करने के लिए मिलेगा। मीन्स कि चार घंटे का यहाँ पे जो समय है वो सभी स्टूडेंट्स को दिया जा रहा है यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली की तरफ से। उसके बाद जो एक घंटा आपको एक्स्ट्रा मिलेगा वो उसी सिचुएशन में आपको यूज़ करना है, इन केस अगर आपका पुअर कनेक्शन हो जाता है या फिर आपका कोई ग्लिच आ जाता है पोर्टल के ऊपर, तो इन केसेस में जो है आपको प्रूफ के साथ अपनी आंसर शीट अपलोड करनी है पोर्टल के ऊपर। लेकिन इसका जो यूज़ है, जो एक्स्ट्रा वन आवर आपको मिलने वाला है, उसका यूज़ सिर्फ आप, सिर्फ आपको इमरजेंसी केसेस में ही करना है। जो भी इस टाइप की आंसर शीट होगी वो आपकी कमेटी के द्वारा चेक की जाएंगी, और इन केस अगर आप उस फिफ्थ आवर में भी अपलोड नहीं कर पाते हैं अपनी आंसर शीट, तो आपको यहाँ पे 30 मिनट्स दिए जाएंगे अपने कॉलेज के जो भी नोडल ऑफिसर होंगे उनके पास अपनी आंसर शीट भेजने के लिए। साथ में आपको बहुत सारे प्रूफ्स देने होंगे वहाँ पर, ताकि आपका जो रिजल्ट है वो ईजिली डिक्लेयर किया जा सके। लेकिन जो भी ये आंसर शीट लेट अपलोड होंगी या नोडल ऑफिसर के पास खासतौर पर जाएंगी ईमेल आईडी पे, उनका लेट जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर होने में दिक्कत आ सकती है और उनका जो आंसर शीट है वो कमेटी डिसाइड करेगी कि चेक होगा या फिर नहीं होगा। पहले क्या किया था यूनिवर्सिटी ने, जो 21 तारीख था तो 21 तारीख को क्या किया था कि सिर्फ चार घंटे का समय रख दिया गया था। तो इस बार इसलिए इसमें चेंजेस किए गए हैं और ये जरूरी भी थे क्योंकि काफ़ी प्रॉब्लम जो है इससे स्टूडेंट्स के बीच में क्रिएट हो जाएगी। और उसके बाद अगर हम पी डब्ल्यू बी डी के स्टूडेंट्स की, पी डब्ल्यू डी के स्टूडेंट्स की बात करें तो उनके लिए यहाँ पे चार घंटा लिखने के लिए दिया जा रहा है, एक घंटा उनको पेपर डाउनलोड करने के लिए और अपनी स्क्रिप्ट जो है वो अपलोड करने के लिए यहाँ पे दिया जा रहा है। साथ ही में अगर वो भी इन केस अगर इस टाइम ड्यूरेशन में अपनी आंसर शीट सबमिट नहीं कर पाते हैं तो उन्हें भी यहाँ पे 60 मिनट का जो समय है वो दिया गया है, वो अपनी ईमेल आईडी पे जो है यहाँ पे भेज सकते हैं। सो ये इन्फॉर्मेशन जो है सभी बच्चों को अच्छी लगी होगी और यूज़फुल इन्फॉर्मेशन थी। तो चैनल पर एक बार नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।